अबी साड़े नो तो फिलाल मैं अभी शावल ले लिया अपी तक रेडी नहीं कियोंकि आज बहुत स्था काम है मुझे बैंग जाना है दो अकाउंट क्लोस करना है और यहां पर मेरे बैंग भी पैक करके रख दिया है सब कुछ फाइल जो है सब ले लिया है तो मुझे आज मिन से तीन बैंग में जाना है दो बैंग एकाउंट क्लोस करना है और टाइम मिला तो फिर में मुझे सीए के पास भी जाना है वहाँ पर भी थोड़ा काम है तो पहले नाश्टा कर लेती हूँ और यहाँ पर चाई बन रहा है सिपु चाई बना रहे तो नाश्टा कर लेती हूँ फिर उसके बाद रेडियो के चलिया हुए चाई की खुशबू से पता चल जाता है कि सुवै हो चुकिये भई। आग खुल जाता है चाई की खुशबू से चाई के नाम से और सुबिस्भगर चाई टोस मिल जाए तो और बस क्या भी बोले। नाश्ते में मुझे बहुत ही जादा अच्छा लगता है यह चाय डूस बहुत ही अच्छा लगता है और चाय के मिना तो सुबह होती ही नहीं है तो चाय नाश्ता कर लिया मैंने तो अभी मैं रेडी भी हो चुकी हूँ तो बैंक के लिए निकलते हैं वहाँ से शेरिंग और पकड़ लूँगी टेशन जाने के लिए तो चलिए चलते हैं तो अपा पाड़ा से टेशन जाने के लिए यहां पर मार्केड में आना पड़ता है मार्केड स्टैन में रिक्षा स्टैन में यहां से हाइवे के लिए भी रिक्षा होता है और मार्क टेशन मलाड के लिए भी तो फिलाल मैं बैट चुकी हूँ और यहाँ पे शेरिंग में आपको एक ओटो में अफकोस शेरिंग में चारजन लेके जाते हैं तो फाइनल इमें टेशन आ चुकी हूँ तो टेशन के सामने ही मलाड इस्ट में बड़ोदरा बैंक का ब्रांच है कियोंकि आज सोमवार है मंडे है तो इसलिए बहुत ही लगता है लाइम जादा है और यहाँ पर मैंने आकाउंट क्लोज करने के लिए यह पर फॉर्म भी भर दिया है एकाउंट क्लोज करने के लिए और उसके साथ पासबूग ATM काड़ आप को समिट करना होता है तो फाइनली मेरा ATM मिन्स बड़ोदर बैंक का काम जो है वो अकाउंट क्लोज हो चुक है और बहुत ही टाइम लगा है मेरा बाल विल सब खराब हो चुक है कम से कम मैं अड़ाई है में दो घंटे वहाँ पे थी कभी बोल रहते जेरोक्स लेका और कभी बोल रहते पासबूग का जेरोक्स लेका और सब यहीं चल रहा था तो अब भी फिलाल देड़ बज़ए और मुझे लगी है भूख तो यहां पेटेशन में सामने मैंने देखा जम्बो किंग है तो यहां से मैं FIOLL UV आपने लिए बरगर मंगा रही हूँ तो यह कौन वाला जो है मैंने बरगर मंगाया है और बर्गरी मंगाया हैÁै कोडरी नई लिया मुझे बहुत जो बहुत अखाव लगी तो इसे डिये मैं एक बर्गर ले लिया है और इनाफ है करकि हूँ स्टेट बैंक उसके बार तो तो स्टेट बैंक में सब्सक्राइए कर मिशनरे वे हो जाकी मैं जाकर लेता है मेरा आटम तो सब्सक्राइए कैम लन्च करने गहां उद्धफ़ को कि सबढों आपको मैं आप कर और मुझे जहां तक पता था कि लंच करने जाएके तो कोई दो जन बेठेगा तो दो जन जाएगा लेकिन यहां पर सब के सब जा चुके सेफ और सिर्फ एक कैश काउंटरी जो है वो खुला हुआ है और बाकि सब के सब लंच पे जा चुके हैं मैं हमारा तो कोई मतलब कस्ट कि अपना काम के लिए तो मैं अबना काम के लिए अपना अधरकार अपना पास्बोग के लिए पहार आगा तो लॉणर के लिया अपना काम के मुझे बारें पोच्छ ना था है लेकिन पास्बूक जो है मुझे नया चीये था लेकिन पास्बूक बोले की नया चीये तो उसके लिए आपको एक बज़े से पहले आना होगा तो वह तो हुआ नहीं कि देड़ बज़े मैं निकली थी खुद वहां से बड़ो द्रबैंग से इसलिए मेरा हुआ ही नहीं तो उ इतने धूप में कोकोनट वॉटर अब इस ते कम नहीं है बहुत ज्यादा धूप है सब काम हो गया है नहीं देना बैंगा एक काम बाकी है और इसके बाद मैंने सोझा था कि देना बैंगा भी हो जाएगा लेकिन अभी तीन बज़ रहा है तो बैंग भी बंद हो गया होगा तो मुझे कल वापस जाना पड़ेगा ये बैंग का काम ने एक दिर लेकित पूरा नहीं तो भी समझ में नहीं आता है सीडियर सुरी कि इतना जाला दूपर यहां से शेरिंग और पख़णों की सीड़ा घर जाओंगी बहुत जूप लगया तो इसलिए चलो घर पर याकिन के लिए मत अपने आपको इतना में इतना टाइम लग जाता है कि क्या बोलू आते आते साड़े तीन बज गया मैं आके जस्ट रभी फ्रेश हुई हो अब तब मैंने खाना भी नहीं खाए लंच नहीं किया तो भोग भी लगी है तो मैं लंच कर लें और यहां पी छोड़ा कि सबजी और खिच्री बनाया दा सिपुन है तो पेट पूजा हो चुगा है अभी थोड़ा सा रेस्ट लूँगी नेंद भी आ रहे थोड़ा थोड़ा तो भी रेस्ट लूँगी और शाम को फिर मार्केट जाने ग्रोसरी का सब कुछ लाना है क्योंकि इस लिए बी मोस्ल गुड़ इवरिवन आप लोग सब क्या कर रहे हो शाम को अभी फिलाल शाम के साथ बज गए है हम लोग ने सोच आथा कि हम लोग ग्रोसरी लेने जाए गे लेकिन इतना जादा सो गए ना मैंस आके बैंक से आते आते ही तो साड़े तीन चार बज गया था और फिर डिनर व जहां से लेना है ग्रोसरी शाफ वहां पर शाम को जाए गे बहुत जाथा प्राउट रहता है तो इसलिए हम लोग आज नहीं जा रहे हैं फिर बात में कल नहीं तो परसो कलकप लाने अभी देखते हैं पहुचेगे कि ने तो अभी फिलाल हम लोग चाय नाश्ता करके अचि disturbed नेक्स तरंख तर्स साथ आप साहे पींवयो औरón मेंस घूरिए थोड़े पढ़े नामा का फोन आया erreichen में मैंनमिका पांछ आया तो बॉर मामा मंच संधे आप मेंस थे मामा हैं जो मामा और तीसरे माम तो छोटे मामा है तो मैंस आता हुचे अटि ल्यक्त पटा चला कि में भोंby आया हूं तो भी मां ममों बोल रहे थे कितना द्न हुआ निया मैं में इने आई ज़ल्दी भेज लिखने कितना है ल उन रहा है तो मिलने को आ Не को बोल तो ममी vh vhhost di my last month to react statement upon the tron ke baad hi मामी ने फोन किया था कि अरे कभ आई कैसे है अच्छे है मैं बुला रहे थी इस संडे को आ जाना इन्वाइट किया है ऐसे बूर दिन आउगा है तो मैं बुली हाँगी और मैं बुली वैसे भी टाइम मिल जाएका ताउगी मैं सोची थी होली में जाओ तो भी देखती हूँ लिडुम में घुटे कर लाए अभी एकशोड़ा भी खराब रहता है तो इसलिए मामा ज्यादा तर अभी घर पर ही रहते और शॉप पर भी जाते तो हम लगा मामा का एम्मिटेशन का सब आफ पर काम होता है तो मामा मामी डोलो एक साथ जाते तबी तो वही। मैं भी वही मेनी काम थोड़ा जhower, काम कर्दों, मैं थोड़ा जो खेंग हो मैं खेंगा सुटने काम से ए्थ खेंग से-खेंगेन का मत जुङ तो मैं पूरिशितीय तो ममा कूल दे थी, अब हिलती मेनी का मैं तो थोड़ा बहुत काम करनों कि तो अच्छा होगा तो वही सब बात चल रहा था फिर बुल-बुरी मामा की लड़की है बुल-बुरी तो कभी टॉपिंग निकला कि वह कैसे उनका बेबी भी हो गया मैं मिली नहीं हो बस फोटो में ने देखा क्योंकि मैं तो चन्ने गही थ चल रहा था तो वही सब बात कर तो यह सीवे के साथ मैं थीग धिया थीक है इतना दिन बात कर गें तो पिर बात करते नहीं अच्छा लगे था मामालोग के साथ में वहाँ था मैं बढ़ हो गया ना तो मन में आ जयता है पिर पालुश बूरा लग जाए या फिर कुश बी क में एल्टा सुल्टा बोल दूँ, कुछ बुरा लग जाए मैं बोलना नहीं चाहती है लेकिन फिर भी हम हसी माजाग में कुछ भी बोल देते हैं तो वो शायद बुरा लग जाए ऐसे मन में आप बी आ गया है और लूपसे में तो हम लोग सोचते भी नहीं थ데 ये बोलने से खरब मानने गीए या कुछ खरब माननेगआ असा बच्पन में कुछ भी करते हैं तो ये बड़े कॉछ बोलते थे थे तो तो थोड़ा वो मैं क्या बोलू नर्वस फील होता है हां मुझे ना अभी मामालो के सामने जा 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 कर ऐसा लगते है क्या बोलू पता नहीं क्या वह माने अमन से बुरा लग जाया या पर क्या बड़ी हो गए तो बहुत कुछ पीलिंग्स हमेशा होती है छोटी थे अलग था बड़े हो गया पर अलग हो गया है तो वही हभी बाबु गया है क्या बोलते है दुकान पर हम लोग भी आज न हम लोग डिनर करने वाले अंडे की भूलची और पाव हम लोग में से वह खाने को मन कर रहा है सुबह तो बात में भी आजिये ज़ड़ी से पाव भार को यह थे बेकरी है तो वह पर डिनर से वहा濃त बाबु आटाजा जाए तो वह लेने गे और अंडा लाएगा तो हम लोग अंडा बूर्जी बनाएंगे और वही डिनर करेंगे तो देखते ही जल्डी से बावो आता है फिर लेके आ जाएगे तो यह रहा हमारा डिनर जो है ब्रेड आमलेट तो सीबुन अपने लिए एक आमलेट और बूर्जी बनाया था तो मेरे ल इसको पलटे कैसे हैं पलट अच्छे सब्दूर्जी बना या अंडा अमलेट बनाने का श्ट्रगल चल रहा है उसको पलट करना है पैला मला तोड़ गया और नेक्स्ट वाला भी जू करने वाला है कोशिश कर रहा है कि उसको गोल करके पलटे तो उसका फिलार स्ट्रगल और Sivu ने अपने लिए और मेरे लिए अंडे का भूरजी थोड़ा बना लिए दोई का आमलड बना लिए तो हम लोग नोग हो गया है और उदचल रहा है बाप का तो उसका भी हो जएगा फोरमि मैं दिखाती हूँ और हम लोग खाते हैं अपना डिनर तो अभी फिलाल शाड़े 8.60 बज़ रहे तो हम लोग पाव खा रहे तो ज़्दी खा लेगे और यही हमारा आज का दीनर रहेगा तो ज़्दी ज़्धी हम लोग दीनर करते है और फिर मिलते हो, इस ब्लौक को भी यही बैंड करती हो आपके साथ और फिर मिलते हो नेक्स वी बाइ